अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, आज के इस लेक्चर में हम एक्सरसाइज 7.5 के क्वेश्चन नंबर वन को हम सॉल्व करेंगे। ये एक रियल लाइफ एग्जांपल है। अगर हम देखें, इसको पढ़ें तो लिखा हुआ है find the angle of elevation of the sun. Sun का angle of elevation find out करना है। If a six feet man, अगर एक छः फीट का आदमी, यानी कि ये आपको नज़र आ रहा है ये फिगर में, कास्ट 3.5 फीट शेडो, यानी कि अगर एक सिक्स फीट का मैन 3.5 फीट शेडो बनाए तो हमने ये जो सन है, ये जो ऊपर आपको सन नज़र आ रहा है, इसका angle of elevation find out करना है। फिगर बनाना ज़रूरी नहीं है, जस्ट आपने इमेजिनेशन में ये फिगर आपके जहन में आ जानी चाहिए। मैं आपको इसमें मज़ीद भी समझाता हूँ इसमें क्या चीज़ें आ रही हैं। तो देखें, फाइंड एंगल ऑफ एलिवेशन, दो तरह के एंगल होते हैं, एक एंगल ऑफ एलिवेशन होता है, एक एंगल ऑफ डिप्रेशन होता है। मैं दोनों को समझाता हूँ और ये फिगर ड्रॉ करना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, आपने जस्ट एक ट्रायंगल ड्रॉ करनी है, वो कैसे ड्रॉ करनी है वो भी मैं आपको समझाता हूँ। तो देखें, हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने देखना है कि एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन में क्या फ़र्क होता है। देखें, यहाँ पर मैंने ये दो फिगर बनाई हुई हैं। देखें, ये एक ह्यूमन आई है। अगर ह्यूमन आई इस तरह है कि हॉरिजॉन्टल लाइन, जिस तरह हम सीधे देखते हैं बिल्कुल सामने, अगर इससे ऊपर कोई ऑब्जेक्ट है, यानी कि यहाँ पर ये जो ब्लैक डॉट है ये ऑब्जेक्ट को शो कर रहा है, तो ह्यूमन आई के ऊपर ऑब्जेक्ट हो तो यानी कि अगर हमने ऊपर की तरफ देखना है तो जो एंगल बनता है इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। देखें, ये एक आदमी है, यानी कि एक ऑब्जर्वर है, ये इसकी इस लाइन में ये देख रहा है, ये लाइन ऑफ साइट है, यानी कि इस की तरफ देख रहा है, इस ऑब्जेक्ट की तरफ, तो ऊपर की तरफ देख रहा है क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन के, तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन कहेंगे। इसी तरह अगर ऑब्जर्वर नीचे की तरफ देख रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट नीचे है, जो ऑब्जर्वर है वो हाइट पर बैठा हुआ है या खड़ा है, तो वो जो जब नीचे की तरफ देखेगा तो जो नीचे की तरफ एंगल बनता है उसको हम एंगल ऑफ डिप्रेशन कहते हैं। तो ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है कि ऊपर की तरफ देखने के लिए जो एंगल बनता है उसको एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं और जो नीचे की तरफ देखने के लिए एंगल बनता है उसको एंगल ऑफ डिप्रेशन कहते हैं। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब देखें, सिचुएशन हमारे पास कुछ इस तरह है कि यहाँ पर एक मैन खड़ा है और इसकी हाइट सिक्स फीट है, तो जो हमारे पास सन है, सन की वजह से जो इसका शेडो बनता है वो 3.5 फीट है, यानी कि यहाँ से ये सन इस तरफ जब इस तरफ टकराएगा ऐसे तो यहाँ पर हमारे पास साया बनेगा, यानी कि ये लाइन है हमारे पास। अब देखें, जो हमारा ह्यूमन है, ये जो आदमी है, ये इस तरफ देख रहा है, अब देखें, ये जो जहाँ पर हमारा साया बन रहा है, वो लाइन कुछ इस तरह है। अब देखें, ये दो लाइनें, एक ये लाइन है जहाँ पर ह्यूमन देख रहा है सामने और ये लाइन है, ये जो नीचे बेस के ऊपर या जो ग्राउंड के ऊपर लाइन बन रही है, ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा, क्योंकि ह्यूमन ऊपर की तरफ देखेगा, ये बंदा ऊपर की तरफ देखेगा, तो ऑब्जेक्ट हमारे पास यहाँ पर सन है, तो क्योंकि ऊपर की तरफ देख रहा है तो यहाँ पर जो एंगल बनता है इसको हम कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। यानी कि फ़र्ज़ करते हैं ये हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन है, इसको हम थीटा से रिप्रेजेंट कर देते हैं। अगर ये एंगल ऑफ एलिवेशन है तो क्योंकि ये जो लाइन है, ये जो हमारे पास ये जो सन से आ रही है लाइन, ये इन दोनों पैरेलल लाइनों को इंटरसेक्ट कर रही है। ये दोनों लाइनें देखें, ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल है, जो एंगल यहाँ पर बनता है वही एंगल हमारे पास यहाँ पर बनेगा। तो हम यहाँ वाला एंगल फाइंड आउट कर लेंगे, यानी कि ये थीटा और ये थीटा, ये दोनों इक्वल एंगल हैं। हमने ये एंगल फाइंड आउट करना है क्योंकि लिखा हुआ है फाइंड एंगल ऑफ एलिवेशन। ऊपर क्वेश्चन में अगर देखें तो उसमें लिखा हुआ है फाइंड एंगल ऑफ एलिवेशन। ये जो दोनों एंगल्स हैं, ये जो सेम बन रहे हैं, इनको हम कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी कहते हैं। अब देखें, ये सारा काम आपको क्वेश्चन में करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन में आपने जस्ट एक ट्रायंगल बनानी है। देखें जिस तरह ये एंगल थीटा बन गया और यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक ट्रायंगल बना लेते हैं। देखें यहाँ से लेके यहाँ तक एक ट्रायंगल बन जाएगी। अगर आप इसको हाईलाइट करना चाहते हैं, देखें ये ट्रायंगल बन गया ना, तो ये मैन है, इसकी हाइट है सिक्स फीट, यहाँ पर सिक्स फीट लिख देंगे आप। ये जो इसका शेडो है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये शेडो है थ्री पॉइंट फाइव फीट और आपने ये थीटा एंगल फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए ये जो मैंने सारा कुछ ये समझाया है आपको, ये सारा कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट एक ट्रायंगल बनाएंगे, ये जो ट्रायंगल आपको नज़र आ रही है, ये ट्रायंगल आप ड्रॉ करेंगे और इसको सॉल्व कर देंगे। वो ट्रायंगल किस तरह की होगी वो मैं आपको बना के बताता हूँ। देखें वो ट्रायंगल इस तरह की बन रही है। ये फॉर एग्जांपल ह्यूमन बीइंग था, ये जो इसकी हाइट कितनी थी, इसकी हाइट थी सिक्स फीट, तो यहाँ पर हम मेंशन करेंगे सिक्स फीट। और ये जो इसका कॉस्ट शेडो यानी कि नीचे इसका साया बन रहा था, ये बन रहा था थ्री पॉइंट फाइव फीट। और यहाँ पर एंगल था, ये एंगल हमने फाइंड आउट करना था, एंगल ऑफ एलिवेशन, इसको हम थीटा का नाम दे देंगे। यानी कि पेपर में जब आपने करना है, आपने जस्ट ये ट्रायंगल बनानी है और इतना आप बना देंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। वो सारे का सारा मैंने आपको समझाने के लिए बनाया था। अब देखें हमने थीटा एंगल फाइंड आउट करना है, तो थीटा के सामने वाली साइड इन्वॉल्व हो रही है, थीटा के अपोजिट साइड इन्वॉल्व हो रही है और थीटा से एडजेसेंट साइड इन्वॉल्व हो रही है। और यहाँ पर जो एंगल है वो 90 डिग्री का बन रहा है।
ये 90 डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनस होता है और बाकी थीटा के ऑपोजिट साइड और थीटा की एडजेसेंट साइड। तो इसके लिए हम जो यूज़ करते थे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो वो थी tan theta, क्योंकि tan theta के लिए हमने वर्ड यूज़ किया था टोआ, यानी कि ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये लिखना ज़रूरी नहीं है, आप इसको रफ अमल में लिख सकते हैं। ओ फॉर ऑपोजिट साइड था और आगे ए है तो ए फॉर एडजेसेंट साइड था। तो यहाँ पर देखें tan theta, ये अगर आप फार्मूला भी नहीं लिखते ऑपोजिट ओवर एडजेसेंट, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं tan theta is equal to ये ऑपोजिट साइड, यानी कि इसको हम परपेंडिकुलर भी कहते हैं, सिक्स फीट, और नीचे एडजेसेंट साइड थीटा के जो मुल्हिका साइड है, थीटा के जो जुड़ी हुई साइड है, ये वाली साइड है, ये 3.5 फीट, इसको हम एडजेसेंट साइड भी कहते हैं, ये है 3.5 फीट। अब देखें सिक्स, ये थीटा हमने फाइंड आउट करना है, तो थीटा इस तरफ ही रहेगा, टेंजेंट दूसरी तरफ जाके tan inverse बन जाएगा और ये फीट फीट के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास ब्रैकेट के अंदर रहेगा six divided by three point five. आप कैलकुलेटर की मदद से आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। Theta is equal to tangent inverse, आगे कैलकुलेटर के ऊपर टाइप करेंगे, वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको करके बता देता हूँ। देखें सबसे पहले आप कैलकुलेटर ओपन करेंगे। कैलकुलेटर ओपन करने के बाद ये देखें कैलकुलेटर के कॉर्नर में एक बटन होता है शिफ्ट का, इसको जब प्रेस करते हैं तो कॉर्नर में छोटा सा एस लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपको। ये जब एस नज़र आ रहा होगा then then आपने टेन वाले बटन प्रेस टेन वाले बटन पर प्रेस करना है तो आपके पास tan inverse type हो जाएगा। अब tan inverse के अंदर हमने six divided by three point five लिखना है, तो आप अगर आपके पास इस तरह का कैलकुलेटर है तो आप ये फ्रैक्शन भी लगा सकते हैं, या आप सिंपली six divided by three point five करके ब्रैकेट क्लोज कर दें और इक्वल वाले बटन प्रेस प्रेस करें तो आपके पास ये 59.74 आ जाएगा। तो थीटा की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, यहाँ पर हम लिख लेंगे 59.74 डिग्री। तो इस तरह ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखें यहाँ पर आपने अगर आप चाहते तो आप ये तीन स्टेप में कर सकते थे, यानी कि ये जो मैंने स्टेप किया हुआ है ये tan opposite side over adjacent side या सामने टोआ लिखा हुआ है, ये अगर आप ना भी लिखते सिर्फ इतना कर देते ये जितना आपको अब नज़र आ रहा है, यानी कि ये एक फिगर बना लेते, क्वेश्चन ऊपर लिखा हुआ है आपको, आपके पास है find angle of elevation of sun if a six feet man cast a three point five feet shadow. तो ये देखें सिक्स फीट मैन है, ये नीचे शेडो बना रहा है, तो हमने एंगल ऑफ एलिवेशन यानी कि थीटा फाइंड आउट करना था। एंगल ऑफ एलिवेशन के बारे में आपको मैं बता चुका हूँ कि वो कहाँ पर बनता है। तो आप जस्ट लिखते हैं टेन थीटा, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर और बेस, या थीटा के अपोजिट साइड और थीटा की एडजेसेंट साइड। तो ये फीट फीट से कैंसिल आउट हो गया, टेन इस तरफ आके टेन इनवर्स हो गया, तो टेन इनवर्स आगे six divided by three point five किया, तो कैलकुलेटर से वैल्यू फाइंड आउट की, तो थीटा हमारे पास 59.74 डिग्री आ गया। तो इस तरह ये क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। ये तकरीबन दो मिनट लगते हैं इसको सॉल्व करने में, लेकिन क्योंकि मैंने आपको पूरी थ्योरी समझाई है इसमें, इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा इसको शॉर्ट करने की कोशिश करूँगा।